दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया दे रहा है चार साल का फ्री वर्क वीजा। आप टूरिस्ट वीजा को वर्क वीजा में भी कन्वर्ट करा सकते हो। ढाई लाख से ज्यादा जॉब्स की अपॉर्चुनिटी है ऑस्ट्रेलिया में। आपकी per month salary five lakh per month भी हो सकती है। दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया में आपको गवर्नमेंट की तरफ से भी अच्छा सपोर्ट मिलता है और इतनी वैकेंसीज है जो फिल नहीं हो पा रही है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको ऐसी पांच स्कीम्स बताने वाला हूँ जिनमें अगर आप ट्राई करते हो तो आपके बहुत ही अच्छे चांसेस रहेंगे। ये मौका मिस मत करना। यहाँ पे आपको इंग्लिश टेस्ट की भी जरूरत नहीं है और बिना एजेंट के भी आपको काम मिल सकता है। एंड यस, आप टूरिस्ट वीजा को वर्क वीजा में भी कन्वर्ट करवा सकते हो और यहाँ का वीजा कॉस्ट 70 यूएस डॉलर से चालू होता है, जो कि इंडियन करेंसी में पांच हजार सात सौ रुपए होता है। बाय द वे, अगर आप इस चैनल में नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलेगा जब भी मेरा कोई वीडियो अपलोड होता है। मैं work visa, study visa and overseas job opportunities के ऊपर वीडियोस बनाते रहता हूँ। और अगर आपको कोई भी पेड सर्विसेज चाहिए तो आप मुझे Instagram पे भी अप्रोच कर सकते हो। मेरी Instagram आईडी है limitless mayank zero one. अब गाइस, सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि आपको ऑस्ट्रेलिया में ही क्यों जाना चाहिए। सबसे बेस्ट एडवांटेज आपको ऑस्ट्रेलिया में रहता है कि यहाँ का क्लाइमेट अच्छा है। आपकी जो सैलरी है वो थ्री थाउजेंड डॉलर से टेन थाउजेंड डॉलर पर मंथ तक होती है। आपको इंग्लिश टेस्ट की भी जरूरत नहीं है और ज्यादातर एम्प्लॉयर्स आपको फ्री फूड, फ्लाइट और अकोमोडेशन भी देते हैं। आपको पहले महीने रहने और खाने की व्यवस्था मिलती है। सेकंड मंथ से आपको खुद ही अपना देखना पड़ता है। और अगर आप फैमिली के साथ जा रहे हो तो ऐसे भी बहुत सारे एम्प्लॉयर्स हैं जो आपकी पूरी फैमिली की फ्लाइट की टिकट का भी बंदोबस्त करते हैं। और ऑस्ट्रेलिया में एक बहुत बढ़िया एडवांटेज है कि आपको यहाँ पे दो साल में पीआर भी मिल सकती है और आप अपनी फैमिली को भी बुला सकते हो अपने साथ, अपने बच्चों को, बीवी को, पेरेंट्स, ग्रैंड पेरेंट्स सबको आप बुला सकते हो। हर एक फैमिली मेंबर के लिए अलग अलग सब क्लासेस है। फिर ऑस्ट्रेलिया में आपके बच्चों की फ्री एजुकेशन हो जाती है, आपको फ्री हेल्थ केयर सिस्टम का बेनिफिट मिलता है, आपकी ब्याज दरें बहुत ही कम रहती है। ऑस्ट्रेलिया में ब्याज दरें तीन से सात प्रतिशत के बीच में है। ये डिपेंड करता है कि आपका कितना अच्छा क्रेडिट स्कोर है। अगर आपका क्रेडिट स्कोर अच्छा है तो आपको तीन से चार प्रतिशत ब्याज में होम लोन भी मिल सकता है। और ऑस्ट्रेलिया में आपको डाउन पेमेंट भी बहुत कम करनी पड़ती है। अगर आपको कोई भी घर खरीदना है, your down payment can be as low as five percent. अब दोस्तों, हम ये समझते हैं कि ऑस्ट्रेलिया में ऐसे कौन से कौन से प्रोग्राम्स है या सब क्लासेस है जिसके थ्रू आपको काम मिल सकता है। तो गाइस, ऑस्ट्रेलिया में आपको चार साल तक का भी वीजा मिल सकता है। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि अगर आप टूरिस्ट वीजा पे जाते हो तो टूरिस्ट वीजा को बोला जाता है Subclass 600। फिर इसके बाद दो डिफरेंट सब क्लासेस आती है जिसके थ्रू काफी लोगों के जॉब लगते हैं। ये टेम्पररी वीजा की सब क्लासेस रहती है जो है Subclass 457 and Subclass 489। इसके बाद आपको स्किल्ड रीजनल वीजा भी मिल सकता है। ये वीजा चार साल तक के लिए वैलिड रहता है। और स्किल्ड रीजनल वीजा का आपको एक और बेनिफिट रहता है कि ये वीजा की ड्यूरेशन जब तक खत्म होती है आप पीआर के लिए भी अप्लाई कर सकते हो। फिर एक बहुत फेमस वीजा है Subclass 482। ये टेम्पररी स्किल शॉर्टेज वर्कर्स के लिए है।
अब गाइस हम समझ लेते हैं कि आपका क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा या क्या क्या रिक्वायरमेंट्स रहेगी। तो दोस्तों सबसे पहले आपके पास एक पासपोर्ट होना चाहिए जिसमें सिक्स मंथ एंड अबव की वैलिडिटी बची हो। फिर आपके पास वैलिड वर्क कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए, मतलब आपको एम्प्लॉयर की तरफ से जॉब ऑफर लेना जरूरी है। फिर आपको पीसीसी करवाना पड़ता है, मतलब पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट। फिर आपका कोई भी ऑस्ट्रेलिया में ट्रैवल बैन नहीं होना चाहिए और आपको सफिशिएंट फंड बताने पड़ते हैं कि आप खुद को सपोर्ट कर सकते हो ऑस्ट्रेलिया में। अगर एम्प्लॉयर ही सब कुछ प्रोवाइड कर रहा है तो आप five hundred dollar, eight hundred dollar, thousand dollar तक भी बताओगे तो भी चलता है। लेकिन अगर एम्प्लॉयर आपको कुछ भी प्रोवाइड नहीं कर रहा है तो आपको twenty five hundred dollar and above बताने जरूरी है। ये जो मैं डॉलर्स की बात कर रहा हूँ ये ऑस्ट्रेलियन डॉलर की बात कर रहा हूँ। तो गाइस सबसे पहले आपको ये समझने की जरूरत है कि ऑस्ट्रेलिया में आपको कहीं पर भी जॉब चाहिए तो आपके पास एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का सीवी एंड कवर लेटर होना चाहिए, क्योंकि कंपटीशन भी बहुत रहता है, हजारों लोग सेम वैकेंसी पे अप्लाई करते हैं। तो जब तक आपका CV and cover letter stand out नहीं करता है तब तक आपके कोई भी चांसेस नहीं रहते हैं। और आपका जो सीवी है वो कीवर्ड फ्रेंडली भी होना चाहिए। आजकल एचआरस के पास ज्यादा टाइम नहीं रहता है तो वो कीवर्ड के बेसिस पर ही सीवीज की फिल्टरिंग कर लेते हैं। तो अगर आपके सीवी में राइट काइंड ऑफ कीवर्ड्स नहीं है आपकी डेजिग्नेशन के हिसाब से, तो आपको वैसे भी जॉब नहीं मिलता है। एंड दोस्तों एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आपको ट्रैवल आइटेनिटी की भी जरूरत पड़ती है, मतलब आपको ब्लैंक पेपर में लिख के बताना पड़ता है कि आप कौन सी कंपनी में जा रहे हो, कौन सी फ्लाइट से जा रहे हो, कहाँ पे रुकने वाले हो, हर चीज का आपको अटैचमेंट के साथ बताना है। अब गाइस लोग ये पूछते हैं कि हमें अप्लाई कहाँ पे करना चाहिए। तो गाइस चार मैं आपको बेस्ट प्लेटफॉर्म बता देता हूँ जहाँ पे आपको अप्लाई करना चाहिए। First is Zora, second is Seek, third is LinkedIn and fourth is Indeed. इसके अलावा भी मैं आपको दो और प्लेटफॉर्म्स बता देता हूँ, that is Glassdoor and Google Jobs. तो ये छह बेस्ट प्लेटफॉर्म है। जब आप इनिशियली अप्लाई करते हो तो आप सिर्फ दो वेबसाइट को ही सेलेक्ट करिए, जोरा और सीक। ये दोनों सबसे अच्छी वेबसाइट है जॉब सर्च के लिए। अब दोस्तों हम समझ लेते हैं कि कौन से कौन से ऐसे जॉब्स है जो ज्यादा डिमांड में है, जिसकी स्किल स्केर्सिटी है। तो सबसे पहला जॉब आता है वेल्डर्स एंड टाइल फिटर्स। तो गाइस कंस्ट्रक्शन लाइन में हमेशा ही जॉब रहते हैं और कंस्ट्रक्शन लाइन में भी वेल्डर्स एंड टाइल फिटर्स की सबसे ज्यादा डिमांड रहती है। इसमें आपको वेजेस भी बहुत अच्छी मिलती है। अगर आप एक एक्सपीरियंस्ड वेल्डर या टाइल फिटर बन जाते हो तो आपकी wages seven thousand dollars and above होती है। फिर सेकंड नंबर पे आ जाते हैं अर्ली चाइल्डहुड एजुकेटर्स, मतलब primary school teacher and kindergarten teacher. Specially kindergarten teacher में आपको कोई भी डिग्री बताने की जरूरत नहीं है। अगर आप अपनी कंट्री में ऐसे टीचर काम कर रहे हो, आप ऑलरेडी कहीं पर पढ़ा रहे हो, तो आप अप्लाई कर सकते हो। टीचर्स की भी अच्छी वेजेस रहती है, आपको three thousand dollars and above salary मिलती है।
अगर मान लीजिए आपके पास 10 साल से ज्यादा का अनुभव है तो आपको seven thousand dollars and above भी सैलरी मिल सकती है। इसमें भी डिपेंड करता है कि आप किस टाइप के टीचर हो। अगर आप किड स्कूल या किंडरगार्टन टीचर हो तो हो सकता है आपको थोड़ी कम सैलरी मिले, लेकिन अगर आप एक कॉलेज प्रोफेसर हो या आप हायर सेकेंडरी को पढ़ा रहे हो तो उसमें आपको ऑब्वियसली ज्यादा वेजेस मिलती है और आपकी वेजेस अनुभव के हिसाब से भी बढ़ते जाती है। फिर थर्ड नंबर पे है मशीन ऑपरेटर्स। तो गाइस मशीन ऑपरेटर्स की बहुत ज्यादा डिमांड है। अगर आप जेसीबी ऑपरेटर हो, लैथ मशीन चलाते आती है, फॉकलिफ्ट ऑपरेटर हो, ईडीएम मशीन आपको चलाते आती है, अगर आप मशीन लाइन ऑपरेटर हो या और भी कोई अन्य प्रकार की आपको मशीन चलाते आती है तो आपके बहुत ही अच्छे चांसेस है। ये जो काम है सेमी स्किल्ड जॉब्स में आता है और इसकी हमेशा ही स्केर्सिटी रहती है। तो अगर आपको कोई भी मशीन ऑपरेट करते आती है तो आपको इसमें जरूर ट्राई करना चाहिए। फिर आ जाता है warehouse and supermarket jobs. तो गाइस वेयर हाउस में आपको warehouse supervisor, picker and packer, logistic supervisor, van driver इस टाइप का काम मिल सकता है। और सुपर मार्केट्स में आपको food counter attendant, cashier, stacker and stocker, floor supervisor, store supervisor and store manager. इसके अलावा सुपर मार्केट्स में एडमिन टीम का भी काम रहता है और आपको डोर सुपरवाइजर का भी काम मिल सकता है। गाइस इसके बाद आ जाता है nursing assistant and care giver jobs. तो हेल्थ केयर सेक्टर में हमेशा ही डिमांड रहती है। तो अगर आप नर्सिंग असिस्टेंट हो या केयर गिवर हो या आप किसी भी प्रकार के डॉक्टर हो, आप फिजियोथेरेपिस्ट हो, साइकोलॉजिस्ट हो, डेंटिस्ट हो, सर्जन हो, गायनोकोलॉजिस्ट हो, किसी भी प्रकार के डॉक्टर हो तो आपके अच्छे चांसेस है। अभी इस टाइम पे फिजियोथेरेपिस्ट की भी बहुत ज्यादा डिमांड है। गाइस फिर आ जाता है मेंटेनेंस एंड क्लीनिंग जॉब्स। तो हर एक फैक्ट्रीज, हर एक सुपरमार्केट, हर एक स्कूल्स, हर एक कॉलेजेस में हाउसकीपर्स की जरूरत पड़ती है। तो आपको हाउसकीपिंग का काम मिल सकता है। इनफैक्ट होटल लाइन में भी हाउसकीपर्स की जरूरत पड़ती है। इसके अलावा हर जगह मेंटेनेंस वर्क्स की भी जरूरत पड़ती है। मेंटेनेंस में आपका लिफ्ट मेंटेनेंस का वर्क हो सकता है, आप मेंटेनेंस इलेक्ट्रिशियन हो सकते हो या आप सिक्योरिटी गार्ड्स और सीसीटीवी ऑपरेटर्स हो सकते हो। इन सब में आपके बहुत ही अच्छे चांसेस रहते हैं। फिर आ जाते हैं sales representative and customer service representative के जॉब। तो गाइस हर कंपनी में सेल्स रिप्रेजेंटेटिव या सेल्समैन की जरूरत पड़ती है। तो आप सेल्स मैनेजर बन सकते हो, सेल्स सुपरवाइजर बन सकते हो, सेल्स रिप्रेजेंटेटिव बन सकते हो। आपको लोकल स्टोर में काम मिल सकता है, आपको सुपरमार्केट्स में काम मिल सकता है। इनफैक्ट हर कंपनीज को भी सेल्स रिप्रेजेंटेटिव की जरूरत पड़ती है, स्पेशली मेडिकल लाइन में। And guys customer service representative की भी बहुत ज्यादा डिमांड है। तो आपको ये सुपरमार्केट में काम मिल सकता है, कोई टेलीफोन लाइन में काम मिल सकता है। इसमें आप बहुत काम कर सकते हो, फ्रंट एंड या बैक एंड। आप कॉल्स वगैरह अटेंड करने का भी कर सकते हो, टेक्निकल एंड नॉन टेक्निकल दोनों काम कर सकते हो अपने कैलिबर के हिसाब से। और बैक एंड में आप refunds, coupon codes, customer complaints handling, ये सारा काम कर सकते हो। आपके कंफर्ट के हिसाब से बहुत सारे डिफरेंट जॉब्स रहते हैं। फिर आ जाता है आईटी प्रोफेशनल एंड इंजीनियर्स के जॉब। तो आईटी प्रोफेशनल में आपको software developer, software tester, game developer, cyber security में आपको काम मिल सकता है। आपको एथिकल हैकर का काम मिल सकता है, आपको क्यूए ऑटोमेशन में काम मिल सकता है, आपको प्रोडक्शन सुपरवाइजर का काम मिल सकता है, नेटवर्क इंजीनियर का मिल सकता है। और इंजीनियरिंग फील्ड में आपको mechanical engineer, chemical engineer, electrical engineer, electronics engineer, हर प्रकार के काम मिलते हैं। फिर आया था कंस्ट्रक्शन लाइन में जॉब। अगर आप सिविल इंजीनियर रह चुके हो या आप कंस्ट्रक्शन साइट सुपरवाइजर हो या आप पेंटर हो, प्लम्बर हो, इलेक्ट्रीशियन हो, कारपेंटर हो, फर्नीचर असेंबलर हो, हर प्रकार के काम अवेलेबल रहते हैं। ये काम क्योंकि लेबर वर्क है तो इसमें आपको वेजेस थोड़ी ज़्यादा मिलती है बाकी कामों के मुकाबले, और टाइम के साथ आपकी वेजेस फाइव थाउजेंड डॉलर से टेन थाउजेंड डॉलर भी इजीली हो सकती है। And guys last but not the least, आपको रेस्टोरेंट्स एंड होटल्स में भी जॉब मिल सकता है। तो आपको रेस्टोरेंट में रेस्टोरेंट सुपरवाइजर का काम मिल सकता है, फूड एंड बेवरेज अटेंडेंट, आपको होटल्स में बारटेंडर का काम मिल सकता है, housekeeping room attendant, receptionist, event manager, आपको सिक्योरिटी रिलेटेड काम मिल सकते हैं जैसे CCTV operators, door supervisor, security guards. आपको शेफ के रूप में काम मिल सकता है, chef de partie, commis chef, आपको नाइट पोर्टर के रूप में काम मिल सकता है, आपको स्टीवर्ड्स का काम मिल सकता है, आप एग्जीक्यूटिव शेफ बन सकते हो। और होटल लाइन में सबसे ज्यादा जॉब्स लगता है कुक्स एंड शेफ्स का। तो अगर आपको कुकिंग आती है या आप कहीं पर शेफ के रूप में काम कर रहे हो तो आपको जरूर ट्राई करना चाहिए। गाइस अब हम समझते हैं कि आपको अप्लाई कैसे करना है। तो गाइस मैं आपको चार प्लेटफॉर्म सजेस्ट करता हूँ, जोरा, सीक, लिंक्डइन और इंडीड। ये चारों प्लेटफॉर्म को आप टारगेट कर सकते हो। आपको रेगुलरली पंद्रह से बीस जगह पे अप्लाई करना है, मतलब आपको रोज एक घंटा देना है। उसके लिए आपके पास international CV and cover letter होना चाहिए, उसके बिना आप कहीं पर भी अप्लाई नहीं कर सकते हो। और कॉम्पिटिशन भी रहता है, तो ऐसा नहीं है कि आप अकेले ही इंसान हो जो उस जगह पे अप्लाई कर रहे हो। इसी वजह से आपको रेगुलरली अप्लाई करना पड़ता है। अब दोस्तों मैं आपको स्क्रीन पर ले जाके दिखाता हूँ कि कैसे आप इन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हो।
सो, दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको ऑस्ट्रेलिया की एक वेबसाइट seek dot com dot A U इसका एग्जांपल बता रहा हूँ। ये ऑस्ट्रेलिया की नंबर वन वेबसाइट है जॉब सर्च के लिए। यहाँ पे आपको बहुत सारी वैकेंसीज मिलेगी। तो सबसे पहले मैं आपको सेल्स जॉब का बता रहा हूँ। तो आप देख सकते हो मैं seek dot com dot A U में गया, मैंने यहाँ पे सिर्फ सेल्स लिखा हो तो आपको सारे सेल्स जॉब दिखा देगा। आप देख सकते हो सेल्स कंसल्टेंट का जॉब है, North Coast Shed Market Private Limited. इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो गॉटचा प्राइवेट लिमिटेड। यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये एंट्री लेवल जॉब है, नो एक्सपीरियंस और सेल्स रिप्रेजेंटेटिव का काम है और इमीडिएट स्टार्ट, मतलब ये अर्जेंट हायरिंग का काम है। इसी टाइप से आप अलग-अलग काम और देख सकते हो। ये है एफकॉम प्राइवेट लिमिटेड में, यहाँ पे भी आप देखिए no experience required, immediate start, sales representative required. इसी टाइप से आप ये देख सकते हो ब्लैक शिप मार्केटिंग सॉल्यूशंस, यहाँ पे आपकी salary up to hundred thousand dollars भी हो सकती है और नो एक्सपीरियंस नेसेसरी। ये वाला जो काम है F to F sales representative का, एफ टू एफ मतलब face to face sales representative. इसी टाइप से आप देख सकते हो और भी काम दिख रहे हैं आपको। न्यू होम सेल्स कंसल्टेंट का काम है, ये काम है स्ट्राउड होम्स वाइट बे। यहाँ पे आप देख सकते हो सिक्सटी फाइव थाउजेंड डॉलर से सेवेंटी थाउजेंड डॉलर मिलता है और इसमें भी आपको कमीशन एक्स्ट्रा मिलेगा। अब मैं आपको एक सिंपल सा एग्जांपल बता देता हूँ गॉटशा प्राइवेट लिमिटेड का। यहाँ पे आपको 40 से 50,000 डॉलर पर ईयर मिलेगा। देखिए ये जो काम है इसमें एक्सपीरियंस की जरूरत नहीं है, no experience required, immediate start है, मतलब आपको जल्दी से जल्दी वो हायर कर लेंगे और एंट्री लेवल जॉब है सेल्स रिप्रेजेंटेटिव का। यहाँ पे आपके पास अगर बैकग्राउंड है तो अच्छी बात है इन चीज़ों का, सेल्स का बैकग्राउंड, हॉस्पिटैलिटी का या रिटेल का या कस्टमर सर्विस, कोई एक भी अगर आपके पास बैकग्राउंड है इन चारों में से तो आपको बहुत ही अच्छा एडवांटेज होगा इसमें। अपार्ट फ्रॉम इट अगर आपके पास एक साल या उससे ज़्यादा का अनुभव है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो यहाँ पे लिखा हुआ है नो एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड, तो फ्रेशर्स को भी लिया जाता है इसमें। अब इनको आपसे क्या चाहिए? A character that loves to learn, be coached and contributed to, मतलब आपका लर्निंग एटीट्यूड होना चाहिए, जो भी चीज सिखाते हैं वो आपको सीखते रहना चाहिए। इसके अलावा good organisational skills and effective time management, मतलब आपको जो भी काम दिया जा रहा है वो आप टाइम मैनेज करके करिए और आपकी ऑर्गेनाइजेशन स्किल अच्छी होनी चाहिए। फिर इनको क्या चाहिए? A bubbly motivated personality that loves a challenge and can function well in a customer environment, मतलब आपकी एक मोटिवेटेड पर्सनैलिटी होनी चाहिए जो थोड़े चैलेंजेस को भी फेस कर पाए और कस्टमर को भी डील कर पाए। अब ये जो काम है ये फुल टाइम ट्रैवलिंग रोल है, मतलब इसमें you move from location to location every two week, मतलब हर दो हफ्ते में आपको कोई लोकेशन बदलनी पड़ सकती है। तो अगर आपका घूमने फिरने का शौक है तो ये काम आपके लिए बहुत ही अच्छा है। आप ट्रैवल भी करोगे, आपका ट्रैवल का खर्चा भी कंपनी की तरफ से रहेगा और आप नए नए शहर भी घूम पाओगे। अब यहाँ पे आपको और भी अच्छे एडवांटेज रहते हैं, जैसे competitive guaranteed salary plus opportunity to earn the additional three hundred dollars per week, मतलब आपको जो सैलरी मिल रही है वो तो है ही, उसके अलावा भी अगर आप काम अच्छा करते हो तो कमीशन के बेसिस पे आप थ्री हंड्रेड डॉलर हर हफ्ते कमा सकते हो। फिर access to extensive skills training and coaching, मतलब आपको ट्रेनिंग भी मिलती जाएगी और ये कोचिंग की वजह से आप अपने आप को अपग्रेड कर पाओगे और आप जल्दी से खुद को प्रमोट भी कर पाओगे। तो दोस्तों अब मैं आपको ड्राइवर के भी कुछ एग्जांपल्स बता रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो डिलीवरी ड्राइवर का काम है, ये बरसोन डब्ल्यू ए में है। यहाँ पे आपको ट्वेंटी थ्री से ट्वेंटी फाइव डॉलर पर आवर मिल रहा है। ये काम किसका है? Couriers, drivers and postal services का है। इसके अलावा आप देख सकते हो ट्रक ड्राइवर का भी काम है, H R licence truck driver का काम। ऐसे ही आप देख सकते हो पार्सल डिलीवरी ड्राइवर का भी काम है, ये है the flying Kiwi private limited में। फिर अरामेक्स ऑस्ट्रेलिया में है कुरियर ड्राइवर का काम, डिलीवरी ड्राइवर का काम है ट्यूबर ऑस्ट्रेलिया में। ऐसे ही आप देख सकते हो बहुत सारे आपको काम मिलेंगे। ये डिलीवरी ड्राइवर का काम है, यहाँ पे आपको ट्वेंटी सेवन डॉलर से थर्टी डॉलर पर आवर मिल रहा है। तो दोस्तों इसी प्रकार से आप अलग अलग वैकेंसीज में अप्लाई कर सकते हो।
तो दोस्तों जैसे आपने देखा इस तरीके से आप जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हो। जॉब्स के लिए अप्लाई करना आसान है, अभी तो सब कुछ ही ऑनलाइन हो चुका है, लोगों को ऑनलाइन ही जॉब मिल रहे हैं, तो आप घर बैठे बैठे ऑनलाइन अप्लाई करके भी जॉब ले सकते हो। सेकंड ऑप्शन रहता है कि आप टूरिस्ट वीजा में जाके अप्लाई करो। टूरिस्ट वीजा में जाके अप्लाई करने का मैं उन्हीं लोगों को रिकमेंड करता हूँ जिनके पास ऑलरेडी कुछ फंड्स अवेलेबल है, क्योंकि आप ऑस्ट्रेलिया में जाओगे रहोगे तो आपको थोड़ा खर्चा भी लगता है। और ऑस्ट्रेलिया में रहकर जॉब ढूंढने का सबसे बेस्ट बेनिफिट आपको ये रहता है कि आपको बहुत सारे एम्प्लॉयर्स पूछते हैं कि are you currently available in Australia. अगर आप यस बोल देते हो तो आपको वो अपने स्टोर में बुलाते हैं और वॉक इन इंटरव्यू आपका ले लेते हैं। तो ये आपको बढ़िया सा एडवांटेज हो जाता है। लेकिन आजकल घर बैठे बैठे ऑनलाइन अप्लाई करने में ही लोगों को रिस्पॉन्सेस मिल रहे हैं। इसमें आपका कन्वीनियंस रहता है, आप जो काम कर रहे हो वो आप करते रह सकते हो। आप मोबाइल से भी अप्लाई कर सकते हो, आपको एक घंटा रोज देना है और ज्यादातर एम्प्लॉयर आपको स्पॉन्सर करने को भी रेडी हो जाते हैं। और आपका जब वर्क परमिट बन जाता है उसके बाद ही आप ऑस्ट्रेलिया में जाके काम चालू करते हो। तो ये सारा बेनिफिट रहता है जब आप अपनी कंट्री से ही अप्लाई कर रहे हो। और डिमांड बहुत सारी है, ढाई लाख से ज़्यादा वैकेंसीज अवेलेबल है फॉरेन कैंडिडेट्स के लिए, तो आपको ट्राई जरूर करना चाहिए। आपको इंग्लिश टेस्ट की जरूरत नहीं है, आपको कोई एजेंट की जरूरत नहीं है, आप खुद ही अप्लाई कर सकते हो। सैलरी आपकी थ्री थाउजेंड डॉलर से टेन थाउजेंड डॉलर पर मंथ हो सकती है। आपको दो साल में पीआर भी मिल सकती है। आपको इतने सारे बेनिफिट मिलते हैं। बाय द वे, अगर आप इस चैनल में नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलेगा जब भी मेरा कोई वीडियो अपलोड होता है। मैं work visa, study visa and overseas job opportunities के ऊपर वीडियोस बनाते रहता हूँ। और अगर आपको कोई भी पेड सर्विसेज चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी अप्रोच कर सकते हो। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है limitless Mayank zero one. So I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। That's all for this video. I wish you all the best and see you in the next video.